वेल्कम बेक तो माई चैनल और कैसे हैं आप सभी and I am back with another vlog and जो भी मेरे नए व्यूर्स हैं please don't forget to subscribe my channel and please like share my video and thank you so much for your love and support और जैसा कि आप अब तक समझी चुके होगे यह है रेनी डे व्लॉग और आप सब जानते ही हैं कितनी गर्मी पढ़ रही थी काफी दिनों से हम बारिश हवेट कर रहे थे और मौनजून आ चुका है और सुपर से यहां बारिश रगी हुई थी काफी तेज हवाएं चल रहे थी और मौसम भी काफी अच्छा हो गया तक गर्मी में थोड़ी रहात हुई ली थी वारिश होने से और यह होल मन्त ऐसा लगा ही रहगा बारिश कर्मी बारिश कर्मी वारिश को बहुत पसंदू है Dell फक्रा कर बहुत एम करता है बारिश निद्म सकता है वह नुगिभी ने ने क्याफी चलता है मौनने करसे इसके लिए मैंने कुछ एक अनियन्स क्लीन करके लैंट वाइस फाइली चॉप कर लिये थे इनको मैं नमक लाकर थोड़ी दिर की लिए छोड़ दूंगी इनको नमक को अचे से जब कर देंगे ताकि इनके पैटल सलग हो जाए और थोड़ी दिर लखने से इनका मौस्टर रि थोड़ी कच्छी कैरी काला नमक थोड़े यहां पर मैंने मिंट लीफ्री आड़ी है इसमें थोड़ा पाइं डाल के इसको हम चटनी बना लेंगो यह मारी मिंट और ग्रीन चटनी हो गई है रेडी और यह आप इसमें कच्छी कैरी की जगा नीवू या आमचूर का भी तोड़ा नमक थोड़ी ही जग अच्वाइं थोड़ा काला नमक थोड़ा आमचूर का पाउरर यह भी आपको पसंद देता है थोड़ा काला नमक अगर नमक थोड़ा कॉंचिएसली आड करेंगे कुई हमने अनियन्स में नमक आड़ किया था और धुनिया हरी मिच आप यह जाला हुआ जाला है अगर क्यालाई चाहिए में और चाहिए लिदा उंपने और लाना ओला है और भिक्षाआ डही हैं डालेंगे तो फड़े टायनस हो जाता हैं बेसन बेसन हो जाता हैं जब वह एंचिय औRO अछिज्ट अच्छिम प्रिम ढ कूदिक टाकर कमरेंगे गडाई रख देघरा कोल टिया घ्तली मैं आप मस्टर्ड ओयल डाल यूज कर रही हूं, आप कोई भी अपनी प्रिफरेंस को ऐल यूज कर सकते हैं, आलो के अच्छे पकोड़े मस्टर्ड ओयल में बहुत अच्छे लगते हैं, और इनको हम प्राई कर लेंगे, कभी भी पकोड़ों को ओवर क्राउड ना करें, इत नहीं आपके पकोड़े क्रंची बनेंगे, कुछ लोग इसमें सोडा और गरम तेल भी डालते हैं प्रंची करनने करिए, मैंने लितिन से फ्राइस फ्रार डाला इससे यह काफ़ी प्रंची हो जाते हैं, और पतले आपके स्लाइस होंगे, अनियों और आरुके आपके प्रंची कर लिया है, और साथी साथ मैंने रग दी रह चाय बनने के लिए तरह हमारे पकोड़े त्यार हो रहे हैं, हमारी चाय भी हो चुकि है रेडी, और अगर आप कांदर वजिया बना रहे हैं तो उसमें ध्यान रखें कभी पानी एंड ना करें सिर्फ आप जो हमारे हैं उसको नमक लगा के छोड़ें और जो मॉस्चर रिलीज होता है बस उसी में ही आपका जो आप उसमें जो फ्लार डालेंगे उसमें उसका बहता त्यार करें और आपको पकोड़े त्यार होंगे और यह हमारा पकोड़े रेडी हैं विद ग्रीन चटनी और गर्मा गर्म आप इसको जरूर ट्राइ करें एक बार आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज तू लाइक शेर और कमेंट और यह देखिए अधहत को भी यह पकोड़े बहुत अच्छे लगे थे उसको मैं बनाती रहती हूं थो तो ठोड़े दिन में यह आलू के पकोड़े उसको अच्छे लगते हैं यह ने तो उतना नहीं कहाता है शौक से लेकिन जो किस्तिकस पर आलू पकोड़े होते हैं वो बहुत इसको पसंद आते हैं आप भी बच्चों के लिए प्राइक रास सकते हैं यह उप्छ अज अश् झाल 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 झाल